नमस्ते और ओम शांति, आप सबको स्वागत है आपके 232वें दिन के ईश्वर वरदान में। आप सोच रहे होंगे कि आज का वरदान एक दिन लेट क्यों आ रहा है, क्योंकि कल हमारे यहाँ हिमपात हुआ, यहाँ पे स्नोफॉल हुई, जिस कारण से हमारा इंटरनेट चला गया था और बहुत कड़ाके की ठंडी थी। मज़ा तो आ रहा था बहुत ज़्यादा, कंबल में बैठ करके, रज़ाई में बैठ करके, हॉट वाटर बॉटल लेकर के, और बाहर के नज़ारे और ही सुंदर थे। लेकिन उस ठंडक में अब हम थोड़ी सी गर्माहट डालें परमात्मा के मीठे मीठे वचन जो कि हमारे मन को और हमारे दिल को बिल्कुल गर्म कर देते हैं। तो परमपिता परमात्मा आज के वरदान में हमें क्या सिखाते हैं उसको हम देखें। तो बाबा कहते हैं टाइटल में, रूहाब और रहम के गुण द्वारा, दो चीजें, रूहाब हो और रहम हो के गुण द्वारा विश्व नव निर्माण करने वाले विश्व कल्याणकारी भव। अब ये दोनों वर्ड्स क्या हैं और इनको इस्तेमाल कहाँ करना है उसको हम विस्तार में देखते हैं। बाबा कहते हैं विश्व कल्याण कल्याणकारी बनने के लिए मुख्य दो धारणाएँ आवश्यक हैं, एक ईश्वरीय रूहाब और दूसरा रहम। रूहाब किसका हो? ईश्वर का हो। अगर रूहाब और रहम दोनों साथ साथ और समान हैं तो रूहानियत की स्टेज बन सकती है और बन जाती है। तो जो जब भी कोई कर्तव्य करते हो व मुख से शब्द वर्णन करते हो तो चेक करो कि रहम और रूहाब दोनों समान रूप में हैं। कि हम अगर परमात्मा के अनुसार विश्व कल्याणकारी कर्तव्य करने के लिए हमें परमात्मा ने कहा है तो परमात्मा चाहते हैं कि हम रूहाब को भी इस्तेमाल करें और साथ ही साथ हम रहम को भी। तो अब रूहाब है क्या? रूहाब को कहेंगे आध्यात्मिक नशा। तो परमात्मा का ईश्वरीय नशा है कि नहीं हमें? जैसे इंसान को होता है धन दौलत का नशा होता है, इज्जत का नशा होता है, कुर्सी का नशा होता है और पोजीशन का नशा होता है। तो परमात्मा कहते हैं तुम्हें क्या ईश्वरीय नशा है कि तुम मेरे बच्चे हो और मैंने तुम्हें जो ज्ञान दिया है उसके द्वारा औरों का कल्याण कर सकते हो, क्या तुम्हें उस चीज़ का नशा है? तो तभी बार परमात्मा कहते हैं कि रूहानियत की स्टेज बन जाती है क्या करने से? रूहाब, ईश्वरीय नशा और रहम दोनों होने से। कोई कोई नशे में आकर के अहंकार में आ जाते हैं, तो यहाँ पर अहंकार जहाँ होता है वहाँ पर रहम नहीं होता है। तो बाबा कहते हैं तो चेक करो कि रहम और रूहाब दोनों समान रूप में हैं, कहीं ऐसा ना हो कि रूहाब आ जाए ईश्वरीय नशा, लेकिन साथ साथ में अहंकार आ जाए, तो फिर गलत हो जाएगा। शक्तियों के चित्रों में इन दोनों गुणों की समानता दिखाते हैं।
जैसे कि अगर आप देवी देवताओं की चित्र देखेंगे, श्री लक्ष्मी के चित्र देखेंगे, दुर्गा के के चित्र देखेंगे तो श्री दुर्गा उनके भी चित्र में क्या दिखाते हैं? ईश्वरीय रुहाब होता है और साथ साथ रहम होता है, उनकी आँखों में रहम होता है औरों के प्रति। तभी सब जाकर के उनके चरण पड़ते हैं, कहते हैं, हे माता, हे देवी, रहम करो। क्या चीज़ का रहम? ज्ञान मिल जाए हमें ताकि हमारे जीवन की मुश्किलें हमारी कम हो जाएँ, खत्म हो जाएँ। हमारी बुद्धि जो बंद हुई हुई है, जिस कारण से हम विकर्म या पाप कर्म करते रहते हैं और हम भारी होते रहते हैं, तो वो हट जाए, वो कलंक हट जाए, वो हमारे जीवन से जो अंधकार है वो हट जाए। तो हम देवी देवताओं की मूर्ति में वो रहम देखते हैं। तभी देखते हैं ना, उनके हाथ हमेशा ऐसे रहते हैं कि वो दाता होते हैं, देते हैं, वरदान देते हैं। तो कौन से वरदान? यही तो वरदान है जो कि परमपिता परमात्मा ने उन देवी देवताओं को भी दिया था, हमें भी दे रहे हैं और आप भी इसको सुन रहे हैं। तो बाबा कहते हैं शक्तियों के चित्रों में, जो जितनी भी शक्तियाँ हैं उनके चित्रों में इन दोनों गुणों की समानता दिखाते हैं। इसी के आधार पर विश्व नव निर्माण के निमित्त बन सकते हो। तो अगर रुहाब हो, लेकिन अगर अहंकार हो, रहम ना हो, मैपन हो, तो हम विश्व का कल्याण कर ही नहीं सकते। तो ये रुहाब कैसे आए? पहले तो ईश्वर नशा कैसे आए? मानते तो, तो हर कोई है कि हम परमात्मा की संतान हैं, वो हमारे पिता हैं, परम पिता परमात्मा कहते हैं, लेकिन हमारा क्या संबंध उनके साथ में इतना ताकतवर है, इतना जटिल है कि कोई हमें हिला ना सके? क्या हमें उस चीज़ का नशा भी है कि हमें धन दौलत का नशा, रंग रूप का नशा, अपने चेहरे का नशा, खूबसूरती का नशा, या अपनी पोस्ट पोजीशन का नशा, या दुनिया में हमें लोग किस तरीके से पहचानते हैं, कितनी पढ़ाई करी है, कितनी विद्या है हमारे पास में, क्या हमारे पास उस चीज़ का नशा है? उससे तो हम बहुत ज़्यादा कल्याण नहीं कर पाएँगे किसी का। लेकिन अगर रूहानियत का नशा है और साथ ही साथ परमात्मा के पहचान का नशा है, तो हम कई आत्माओं का हम बिना कोई अहंकार के बल्कि रहम के साथ में हम उनकी सेवा कर सकते हैं और विश्व की सेवा कर सकते हैं। इसको करें कैसे? इसके लिए आपको ईश्वरीय विश्वविद्यालय, जिसको कहते हैं ब्रह्म कुमारीज गॉडली स्पिरिचुअल यूनिवर्सिटी में जा करके सेवन डेज का फ्री कोर्स, स्व की पहचान, परमात्मा की पहचान, ये चक्र जो दुनिया में चल रहा है नाटक वो कब खत्म होने वाला है, उसकी सत्य पहचान सब पता चल जाएगी। तो आँखें खुल जाएँगी। कौन सी आँखें? मन की आँखें, जिसको कहते हैं तीसरा नेत्र, ज्ञान का नेत्र खुल जाएगा। और हम जो रंगी चंगी दुनिया में जो बहुत ही खूबसूरत आकर्षित करने वाली मायावी दुनिया में जो हम आकर्षित होते रहते हैं, वो हमें उसकी असलियत दिख जाएगी। तो आप भी जा करके इस कोर्स को करें, इस विद्या को लें। ये मेरी शुभकामना आपके साथ में, और नए साल की अभी से ही आपको शुभकामनाएँ। आपके दिन आज से ही स्वस्थ और वरदानी मूर्त हों। ओम शांति।